Hello traders, welcome back to my channel. चलो देख लेते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी में क्या व्यूज बन रहे हैं और कल कौन से स्टॉक्स हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि हमने यहाँ पर डिस्कस किया था कि मार्केट को एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट है, वो है 0.382 का। हमने सिंपल क्या किया है, ये जो वन डे टाइम फ्रेम में यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा रैली लगा है, इसको हमने बॉटम से लेकर टॉप तक फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लगाया है और प्राइस यहाँ पर 0.382 पर बहुत ही अच्छा सपोर्ट ले रहा था। लगभग दो दिन प्राइस ने यहाँ पर सपोर्ट लिया, देन आज के मार्केट में हमें यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा ब्रेकडाउन देखने को मिला। अगर आप थोड़ा सा यहाँ पर प्राइस एक्शन को ऑब्जर्व करोगे तो प्राइस ने क्या किया, प्राइस ने यहाँ पर गैप डाउन ओपनिंग दिखाई, देन ऊपर गया, रीटेस्ट किया, रीटेस्ट के बाद में फिर से मार्केट गिरा। इसका मतलब यहाँ पर मार्केट बियरिश है और यहाँ पर एक निगेटिव हैमर कैंडल बन रही है। अभी सिंपल अगर हम देखें तो मार्केट का यहाँ पर से डायरेक्शन नीचे ही दिख रहा है और अगर प्राइस 0.382 के ऊपर निकल जाती है तो यहाँ पर हम बुलिश ट्रेड्स ले सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पर हमें बुलिश ट्रेड्स अवॉइड करने हैं। ठीक है, अभी अगर हम यहाँ पर बात करेंगे डाउन साइड सपोर्ट्स की, आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर एक बहुत ही बड़ी कैंडल बन रही है। इसका जो लो है ये यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम कर सकता है, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर एक स्विंग हाई भी लगा है, यहाँ पर गैप क्रिएट करके प्राइस ने सपोर्ट भी लिया हुआ है। इसी वजह से 16,748 हमारे लिए नेक्स्ट सपोर्ट होने वाला है। और अगर प्राइस इसको ब्रेक डाउन कर देगी तो डायरेक्टली जो 0.5 का लेवल है यहाँ पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करने वाला है। अभी सिंपल हम यहाँ पर किस तरीके से ट्रेड ले सकते हैं, अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो जैसे हमने यहाँ पर डिस्कस किया था कि मार्केट अगर हमारे इंपॉर्टेंट सपोर्ट को ब्रेक डाउन करता है या फिर गैप डाउन ओपनिंग दिखाता है तो सिंपल हमें यहाँ पर फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लेना है और प्रीवियस स्विंग को बॉटम से लेकर टॉप तक लगा देना है। तो प्राइस ने यहाँ पर मॉर्निंग में कहाँ पर सपोर्ट लिया, एग्जैक्टली हमारे 1.618 पर प्राइस ने यहाँ पर सपोर्ट लिया, रैली दिखाया। यहाँ पर ट्रेड करना मैं मानता हूँ कि बहुत ही मुश्किल था, क्योंकि प्राइस ने यहाँ पर ब्रेकआउट किया, रीटेस्ट किया, देन प्राइस ने फिर से ब्रेकडाउन किया, फिर से ऊपर गया, बहुत ही वोलेटिलिटी था। यहाँ पर मुझे भी लॉस हुआ, यहाँ पर एक दो स्टॉप लॉस मेरे भी गए, बट एंड में यहाँ पर बहुत ही अच्छा हमें डाउनफॉल देखने को मिला। ठीक है, अभी सिंपल यहाँ पर अगर हमें कल ट्रेड करना हो तो हम आज के दिन के लो को ही ट्रेड करेंगे। सिंपल क्या करना है, आज के दिन का स्विंग लो यहाँ पर मार्क करना है। अगर प्राइस यहाँ पर से क्रॉस करता है तो हम शॉर्ट कर सकते हैं। यहाँ पर हमारा टारगेट होना चाहिए 16,748, जो कि लेवल हमने डेली टाइम फ्रेम में ड्रॉ करके रखा है। अगर प्राइस इसके भी नीचे निकल जाता है, आप यहाँ पर देख सकते हो कि अगर प्राइस यहाँ पर से ये भी लेवल ब्रेक डाउन कर देता है तो सीधा सीधा प्राइस 0.5 पे जा सकती है। अगर आपको लेवल चाहिए तो 16,640 का लेवल यहाँ पर से 0.5 का आ रहा है। तो ये पूरा पूरा शॉर्ट साइड का analysis है और आपको अगर लॉन्ग के ट्रेड्स लेने ही है, मैं तो चाहता हूँ कि थोड़ा सा यहाँ पर अवॉइड करो, फिर भी अगर आपको लेने तो ये हमें इस वाले ट्रेंड लाइन के ऊपर ही लेने पड़ेंगे। थोड़ा सा ठीक से ये ड्रॉ कर देता हूँ आपके लिए।
आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये बहुत ही अच्छी ट्रेंड लाइन है। अगर प्राइस इससे अपसाइड में ब्रेकआउट करती है, प्लस हमारे 0.382 के लेवल का भी यहाँ पर से ब्रेकआउट होना चाहिए, देन हम यहाँ पर से कोई भी पुल बैक देखकर लॉन्ग की अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं। अदरवाइज लॉन्ग अवॉइड करो, यहाँ पर हमें शॉर्ट पे ही फोकस करना है। ठीक है, अभी यहाँ पर से बैंक निफ्टी के चार्ट के ऊपर चलते हैं। बैंक निफ्टी के अगर डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो बैंक निफ्टी में भी बहुत ही अच्छा पैटर्न बन रहा है। अगर आप देखोगे तो हमने बैंक निफ्टी में डिस्कस किया था कि 0.382 एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। प्राइस ने यहाँ पर सपोर्ट लेने का भी ट्राई किया, बट ग्लोबल मार्केट्स की वजह से हमें आज फिर से गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली। सेम प्राइस एक्शन, प्राइस ने रीटेस्ट किया, प्राइस फिर से गिरा। अभी यहाँ पर भी अगर आपको नेक्स्ट सपोर्ट का बारे में बताऊं तो यहाँ तो मुझे कोई प्रीवियसली प्राइस एक्शन का कोई इंपॉर्टेंट सपोर्ट नहीं दिख रहा है। डायरेक्टली हमें यहाँ पर 37,000 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट है जो कि 0.5 का लेवल है। ठीक है, अभी सिंपल हम यहाँ पर किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आपको यहाँ पर भी सेम ही ट्रेड लेना है। एक तो आप आज के दिन का लो मार्क कर लो या फिर ये स्विंग लो यहाँ पर से मार्क कर लो। अगर प्राइस यहाँ पर कोई भी पुल बैक दिखाता है तो हम यहाँ पर से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी लेना चाहेंगे। इंपॉर्टेंट सपोर्ट मैंने ऑलरेडी आपको डाउन साइड में बता दिया है और यही एक ट्रेड बन रहा है बैंक निफ्टी में डाउन साइड में। और अगर हमें यहाँ पर से लॉन्ग साइड के ट्रेड्स लेने हैं तो ये ट्रेंड लाइन हमें मार्क करनी है। अगर ये ट्रेंड लाइन और हमारा इंपॉर्टेंट लेवल अप साइड में ब्रेकआउट करता है तो इसके ऊपर हम लॉन्ग के ट्रेड्स ले सकते हैं। इतना सिंपल सिंपल यहाँ पर बैंक निफ्टी में analysis बन रहा है। ठीक है, अभी यहाँ पर से स्टॉक्स की तरफ चलते हैं। आज मेरे पास एक ही स्टॉक है बट बहुत ही अच्छा analysis बन रहा है। ये स्टॉक हमने कल के मार्केट analysis में भी डिस्कस किया था पर ब्रेकआउट नहीं देखने को मिला। स्टॉक का नाम है अमर राजा बैटरी। आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा स्ट्रक्चर बन रहा है। Impulse move retracement, impulse move retracement, impulse move, और ये जो यहाँ पर इंपल्स मूव का 100% है इसको प्राइस ने ब्रेक डाउन कर दिया है। इसलिए सिंपल मैंने यहाँ पर प्रीवियस इंपल्स मूव को बॉटम से लेके टॉप तक फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लगाया, क्योंकि ये एक्सटेंशन हो रहा है और यहाँ पर 1.272 पर प्राइस बहुत ही अच्छे से सपोर्ट ले रही है और कंटिन्यूअसली तीन इनसाइड बार कैंडल्स यहाँ पर बन रही है। इसका मतलब कल तो हमें एक अच्छा ब्रेकआउट यहाँ पर देखने को मिल सकता है। सिंपल किस तरीके से ट्रेड करना है, यहाँ पर हमें 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलना है और ये जो यहाँ पर कंसोलिडेशन बन रहा है इसका हमें टॉप और इसका बॉटम हमें सिंपल मार्क करके रखना है। अभी ये जिस भी डायरेक्शन में ब्रेकआउट देगा उस डायरेक्शन में हम ट्रेड ले सकते हैं। बहुत ही अच्छे रिस्क टू रिवॉर्ड का ट्रेड यहाँ पर बन सकता है। ठीक है, तो ये पूरा पूरा है मेरे स्टॉक्स का analysis और निफ्टी और बैंक निफ्टी का analysis. होप है आपका analysis समझ में आ गई होगी, पसंद आ गई होगी। अगर analysis पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ, trading के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.